सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। तो जैसे कि हम लोगों ने देखा जो पिछला अपडेट आया था 16.7, इस अपडेट में आप लोगों के लिए एक ऐसा अभी अपडेट आया है जिसमें लिखा गया है is the child going to school, यानी कि क्या बच्चा स्कूल जा रहा है। तो उसमें आप लोगों के लिए दो ऑप्शन दिए गए हैं, यस और, और No. तो इस ऑप्शन में आप लोगों को किस बच्चे को यस करना है और किस बच्चे को No करना है, इसके रिगार्डिंग आप लोगों को कन्फ्यूज़न हो रही है और काफ़ी सारे कमेंट भी आ रहे हैं कि एक वीडियो बनाइए जिसमें हम लोग समझ सकें कि किस बच्चे को हम लोग यस करेंगे और किस बच्चे को No करेंगे। तो ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। इसमें आपको बताएंगे कि हमें किस बच्चे को यस करना है और किस बच्चे को No करना है। तो वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देख लीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक ही छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी जो हमेशा से रहती है, आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, आप लोग हमें लाइक करते रहिए और जो भी नई आंगनबाड़ी बहनें इस वीडियो को देख रही हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लें। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम लाभार्थी वाली कैटेगरी को ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है, यानी एक कैटेगरी है जो तीन से छः वर्ष के बच्चे हैं, इसी में ये आपको एक अपडेट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम इस कैटेगरी को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद किसी एक बच्चे के यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट वाली कैटेगरी में आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आने के बाद आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पे एक ऑप्शन को ऐड किया गया है जो पिछले अपडेट में आप लोगों ने देखा होगा। और यहाँ पे आप लोगों को मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको किस बच्चे को यस करना है और किस बच्चे को No करना है। ठीक है, यहाँ पे लिखा गया है is the child going to school, यानी कि क्या यह बच्चा, ये जो अभिमन्यु कुमार है, ये बच्चा स्कूल जा रहा है। ये आंगनबाड़ी केंद्र की बात नहीं हो रही है, ये स्कूल की बात हो रही है कि क्या यह बच्चा आपके आंगनबाड़ी केंद्र को छोड़कर दूसरे किसी स्कूल में जा रहा है। अगर जा रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे हाँ पे क्लिक कर देना है, यानी आपको यस कर देना है। और अगर वो बच्चा आपके आंगनबाड़ी केंद्र में आ रहा है तो आपको यहाँ पे No कर देना है। जैसे कि मान लीजिए कि क्या होता है कि जितने सारे बच्चों का नाम हमने रजिस्टर किया है उसमें से कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो आपके आंगनबाड़ी केंद्र में नहीं आते हैं, वो दूसरे किसी स्कूल में उनके माता-पिता जो हैं वो दूसरे किसी प्राइवेट या सरकारी स्कूल में उनका एडमिशन करा देते हैं। उस कंडीशन में आप लोगों को क्या करना है कि यहाँ पे यस करना है। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, यस कर देंगे। यस करने के बाद नीचे आएंगे और यहाँ पे सुरक्षित करें यानी सबमिट कर देंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे तो ये जो विवरण है वो आपका अपडेट हो जाएगा। तो इस प्रकार से अपडेट कर देने के बाद जब आप लोग डेली ट्रैकिंग को ओपन करेंगे जिसमें बच्चों का अटेंडेंस बनाते हैं, तो जिस बच्चे को हमने यस किया हुआ है उस बच्चे का नाम आपको डेली ट्रैकिंग में देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि उस बच्चे को हमने दिखा दिया कि वो बच्चा हमारे आंगनबाड़ी केंद्र में नहीं आ रहा है, तो उसका आप लोगों को यहाँ पे अटेंडेंस नहीं दिखेगा। इस बात को ध्यान में रखिएगा। अगर आप लोग उसको यस कर देते हैं तो उसका जो ऑप्शन है डेली ट्रैकिंग से हट जाएगा, वहाँ पे आपका जो, अ, तीन से छः वर्ष की कैटेगरी है वहाँ पे रहेगा। सिर्फ और सिर्फ जो डेली ट्रैकिंग वाला ऑप्शन है यहाँ से उस बच्चे का अटेंडेंस वाला में से नाम हट जाएगा। फिर चलिए हम आपको दिखाते हैं, जैसे कि यहाँ पे 3 से 6 वर्ष के बच्चे हैं, अगर आपने गलती से उसको यस भी कर दिया है तो उसको आप लोग आसानी से ठीक कर सकते हैं। जैसे कि फिर से हम उस बच्चे के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे थ्री डॉट पे, थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद प्रोफाइल अपडेट में आ जाएंगे। आने के बाद जैसे कि अभी हमने इसको यस पे क्लिक करके सबमिट कर दिया है, अगर गलती से आप लोग यस कर देते हैं, अगर वो बच्चा आपके आंगनबाड़ी केंद्र में आता है और गलती से उसको यस कर देते हैं तो आप उसको फिर से करेंगे कि नहीं पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सबमिट करेंगे तो आपका जो डेटा है वो सबमिट हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से मैं सबमिट कर रहा हूँ तो इस बच्चे का जो नाम है वो आपको फिर से डेली ट्रैकिंग में देखने को मिल जाएगा। यानी कि आपको एक ही बात समझना है कि ये जो अपडेट आया है वो आप लोगों के लिए आया है। कई बार क्या होता है कि जो रजिस्टर्ड बच्चे हैं वो आपके आंगनबाड़ी केंद्र में नहीं आते हैं और आपको वहाँ पे दिक्कत होती है कि हम उस बच्चे को रखें या नहीं रखें, और डिलीट का वैसे भी ऑप्शन हटा दिया गया है। तो उसी के रिगार्डिंग ये अपडेट आया है कि अगर वो बच्चा आपके आंगनबाड़ी केंद्र में नहीं आ रहा है तो आपको वहाँ पे यस कर देना है। यहाँ पे जो ऑप्शन दिया गया है या आप लोग यहाँ पे यस कर देंगे, और अगर आपके आंगनबाड़ी केंद्र में वो बच्चा आ रहा है तो आपको नहीं करके सबमिट कर देना है। बस इतनी सी बात है। आप लोग इस वीडियो से समझ गए होंगे कि किस प्रकार से किस बच्चे को यस करना है और किस बच्चे को No करना है। ठीक है, अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और इस वीडियो को और भी आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके। और इसके रिगार्डिंग कोई और भी प्रॉब्लम होती है आप लोगों को समझ में नहीं आती है तो कमेंट करके पूछिएगा, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।